स्वागत है दोस्तों अपने YouTube channel iTi technical course में। दोस्तों इलेक्ट्रीशियन का paper है, ft Year के स्टूडेंट के लिए है, यानी आप ft Year से आईटीआई कर रहे हो या इलेक्ट्रीशियन से आईटीआई कर रहे हो, ft Year पे हो, तो आप इस paper को कंप्लीट ज़रूर देखना। कुछ महत्वपूर्ण paper है या जिसको बोल सकते हो important क्वेश्चन। सीबीटी paper होने वाले हैं। अब आप लोगों को मालूम हो गया होगा कि आपके थ्योरी के 76 नंबर का क्वेश्चन आएगा। आपके टोटल 38 क्वेश्चन आएंगे, जो प्रत्येक क्वेश्चन 2 नंबर के रहेगा, यानी थर्ट, 76 नंबर का थ्योरी, थ्योरी से paper पूछेगा, यानी 76 नंबर का क्वेश्चन paper आएगा। आप लोग हर तरह की तैयारी कर लो, बुक से कर लो, निमी पैटर्न से कर लो, हर तरह से कर लो, कहीं ना कहीं से आपको फंस जाएगा और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो मैं आपको सिर्फ 25 क्वेश्चन ही बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, बेल आइकन प्रेस कर लेना। जैसे आज फर्स्ट नंबर क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। पुराना paper है और पुराने paper में इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम आते थे। इधर इंग्लिश टाइप किया हुआ है, इधर हिंदी है। आप लोग कोई भी टाइप के हो, हिंदी मीडियम हो या इंग्लिश मीडियम कोई भी हो, मैं इसको सोल्यूशन सिर्फ हिंदी मीडियम पे ही करा पाऊँगा। आज का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देख लो क्या है। किस प्रकार के अग्निशामक का उपयोग विद्युत उपकरण पर नहीं करना चाहिए? 2 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, और प्रत्येक क्वेश्चन 2 नंबर के ही आते हैं। आपके अभी जो paper होने वाले हैं थ्योरी पे, तो प्रत्येक क्वेश्चन 2-2 नंबर के आएंगे और ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। यहाँ पर ये दिया है क्वेश्चन, ये पूछा है किस प्रकार के अग्निशामक का उपयोग विद्युत उपकरण पर नहीं करना चाहिए, यानी विद्युत उपकरण पर नहीं करना चाहिए। जैसे झाग, एक होता है झाग टाइप एक्सटिंग्विशर होता है, इसको हम लोग आग पे नहीं करेंगे जहाँ पर बिजली से लगती है। कार्बन डाइऑक्साइड कर सकते हैं, सीटीसी का यूज कर सकते हैं, शुष्क पाउडर का यूज कर सकते हैं। यानी जहाँ बिजली से लगती है आग, वहाँ पे हम लोग झाग का उपयोग नहीं करते। झाग यानी पानी, झाग हम लोग पानी का यूज नहीं करते बुझाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, जब पीड़ित व्यक्ति का मुंह नहीं खुला हो तब कृत्रिम श्वसन के लिए किस पद्धति का उपयोग किया जाएगा? यानी जब पीड़ित व्यक्ति का मुख नहीं खुला हो तब कृत्रिम श्वसन के हम लोग नेल्स प्रणाली का उपयोग करते हैं अक्सर। दोस्तों देख लेना, important क्वेश्चन है, लास्ट तक जरूर देखना क्योंकि important क्वेश्चन है और आपके सीबीटी paper में इसी तरह के आएंगे, क्योंकि पिछला paper है, पिछले बार यही पूछा था। अगला क्वेश्चन है, जहां उंगलियां नहीं पहुंचती हो वहाँ छोटे वस्तु को पकड़ने के लिए किस प्रकार के औजार का इस्तेमाल होता है? यानी जहाँ पे कम स्थान हो, यानी जहाँ पे हमारा हाथ नहीं पहुँच पा रहा हो या उंगलियाँ नहीं पहुँच पा रही है, तो वहाँ पे हम लोग अक्सर लॉन्ग नोच प्लायर का यूज करेंगे। यानी एक होती है लॉन्ग नोच प्लायर जो लंबी नोच की होती है, उसके माध्यम से हम लोग कम स्थान, जहाँ पे कम स्थान होता है, हाथ जहाँ नहीं पहुँचता, वहाँ पे हम लोग इसी वाले नोच प्लायर का यूज करते हैं। इसको बोलते हैं लॉन्ग नोच प्लायर। अगला क्वेश्चन है चौथा नंबर, लिखा है केबल के आवरण यानी शीर्ष और विद्युत रोधी परत, विद्युत रोधी परत यानी इंसुलेशन हटाने के लिए किस प्रकार का प्लायर का इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन ये बोल रहा है कि आप लोग केबल छीलने के लिए किस प्लायर का यूज करोगे और जो सीट्स होती है केबल के ऊपर उसको हटाने के लिए हम लोग डायगोनल कटिंग प्लायर का यूज करेंगे। प्लायर बहुत टाइप के होते हैं, जैसे कॉम्बिनेशन प्लायर है, फ्लैट नोच प्लायर है, डायगोनल प्लायर है, राउंड नोच प्लायर है। यहाँ पे हम लोग केबल का इंसुलेशन छीलने के लिए डायगोनल कटिंग प्लायर का ही यूज करेंगे। अगला जैसे क्वेश्चन दिया गया है फाइव नंबर, पांचवा नंबर है विद्युत शक्ति की वाणिज्यिक इकाई क्या है। वाणिज्यिक इकाई जो होती है विद्युत शक्ति हम लोग किलोवाट में नापते हैं। किलोवाट घंटा नहीं होता, किलोवाट यानी right answer C number correct होगा। विद्युत शक्ति की वाणिज्यिक इकाई किलोवाट होती है। अगला क्वेश्चन जैसे दिया है किलोवाट घंटा के डब्ल्यू एच निम्न में से किसकी इकाई है? सबको मालूम है विद्युत ऊर्जा, इलेक्ट्रिक एनर्जी जो होती है उसकी जो इकाई होती है के डब्ल्यू एच किलोवाट घंटा बोलते हैं। जो आपके घरों पे मीटर लगा होता है वो किलोवाट घंटा यानी विद्युत ऊर्जा को ही मेजर करता है। अगला क्वेश्चन देख लो, कौन सा पदार्थ सुचालक नहीं है? सुचालक का मतलब ये होता है जिसमें अपना इलेक्ट्रॉन फ्लो हो जाए, जैसे एल्युमिनियम, तांबा, स्टील, ये सुचालक हैं। और इसमें से जो पोर्सलीन है ये सुचालक नहीं है, ये अचालक है। इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, सोल्डर में सीसा और टिन के साथ दो प्रतिशत जिंक मिलाया जाता है जिसका उपयोग निम्न के लिए होता है। यानी सीसा, वो सोल्डर जब करते हैं हम लोग उसमें सीसा यानी लेड और टिन के साथ दो परसेंटेज जिंक मिला देते हैं। जिंक मिलाने का उपयोग क्या है? जिंक मिलाने से एल्युमिनाइज्ड ज्वाइंट हो जाता है, यानी मजबूत ज्वाइंट हो जाता है। अगला क्वेश्चन जैसे दिया गया है, नौवां नंबर, कोर्स सोल्डर के लिए किस प्रकार के फ्लक्स का इस्तेमाल होता है? कोर्स सोल्डर के लिए जो हम लोग फ्लक्स का यूज करते हैं वो होता है साल अमोनिया रेजिन फ्लक्स का यूज करते हैं। सबको ही देखे होंगे जब सोल्डरिंग होती है, सोल्डरिंग के टाइम में हम लोग एक पेस्ट का यूज करते हैं, उसको बोला जाता है सोल्डरिंग पेस्ट या सोल्डरिंग फ्लक्स, सबको यूज किए होंगे। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रो इन्हीं इलेक्ट्रीशियन के सोल्डर में जो हमारा इलेक्ट्रीशियन होता है, इलेक्ट्रीशियन के सोल्डर में किस अनुपात में टिन और लेड का उपयोग होता है? दोस्तों जो इलेक्ट्रीशियन होता है, इलेक्ट्रीशियन जो सोल्डर यूज करते हैं उसमें साठ परसेंटेज टिन की मात्रा होती है, चालीस परसेंटेज लेड की मात्रा होती है। यानी इलेक्ट्रीशियन सोल्डरिंग में साठ परसेंटेज टिन, चालीस परसेंटेज लेड मिलाकर हम लोग सोल्डरिंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला है, ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन है, जैसे दिया है इलेक्ट्रिक नेटवर्क में प्रत्येक जंक्शन पर आने वाली धारा की योग जाने वाली धारा की योग के बराबर होती है, इस नियम को क्या कहते हैं? सबको मालूम होगा किरचॉफ का नियम, यानी किरचॉफ के दो नियम होते हैं, प्रथम नियम, द्वितीय नियम। किरचॉफ का पहला नियम कहता है कि इलेक्ट्रिक नेटवर्क में आने वाली धारा का योग और जाने वाली धारा का योग के बराबर होती है, इसे किरचॉफ का पहला नियम बोलते हैं। अगला क्वेश्चन इसे बारहवां नंबर दिया है, ओम के नियम कथन के अनुसार परिपथ धारा निम्न में से किसके विपरीत अनुपातिक है? सबको मालूम होगा प्रतिरोध के अनुपातिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन तेरहवां नंबर दिया गया है, एक सीरीज में चार समान प्रतिरोध जुड़े हैं। अब यहाँ पे सीरीज की बात कर रहा है, चार समान प्रतिरोध जुड़े हैं और उनका कुल प्रतिरोध 800 ओम है। जब इन्हें समानांतर पे जोड़ा जाएगा तब इनका कुल प्रतिरोध कितना हो जाएगा? सबको मालूम होना चाहिए 50 ओम। क्यों? क्योंकि जब एक सीरीज पे चार प्रतिरोध यानी दो दो सौ के जब चार जुड़ेंगे तो 800 होगा, ठीक। अब ये जो चार प्रतिरोध हैं दो दो सौ के हैं, तो इनको जब हम डिवाइड करेंगे पचास पैरेलल पे निकालेंगे तो पचास ओम ही आएगा, क्योंकि सीरीज के निकालने के लिए जो फार्मूला होता है आर टी बराबर होता है R one plus R two plus R three, ठीक। और पैरेलल के लिए होता है एक बटे आर टी बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे आर टू प्लस एक बटे आर थ्री, ये होता है पैरेलल के लिए। इस वाले फार्मूले से आप पैरेलल का निकाल सकते हो। अगला जैसे क्वेश्चन दिया गया है, एक परिपथ में 12 वोल्ट सप्लाई स्रोत पर 20 मिली एम्पियर धारा प्रतिरोध से होकर गुजर रही है। जब वोल्टेज को बढ़ाकर 24 वोल्ट कर दिया जाएगा तब धारा कितनी होगी? राइट आंसर होगा 40 मिली एम्पियर। अब आप लोगों को वोल्टेज पता है, मिली एम्पियर पता है, यानी करंट पता है, मिली एम्पियर दिया है तो इसको एम्पियर में पलट लेना है, फिर इसको हम लोग निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे दिया है, विद्युत परिपथ में प्रयुक्त एल्युमिनियम चालक का न्यूनतम आकार होता है। जो इलेक्ट्रिक सर्किट में हम लोग एल्युमिनियम जो चालक का सबसे कम आकार 1.5 स्क्वायर एम एम होता है। Right answer is a B number correct होगा। अगला क्वेश्चन है सोलहवां नंबर, स्क्रीन के साथ या बगैर एक ठोस पदार्थ तनाव दबाव के अध्याधीन होता है उसे कहते हैं बायर। अगला क्वेश्चन है, एक सर्किट होने से परिपथ सर्किट को बचाने के लिए किस उपकरण का उपयोग करते हैं? एमसीबी। हम लोग circuit short circuit short circuit होने से जो परिपथ को बचाने के लिए हम लोग एमसीबी का यूज कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, दुर्घटना से बचने के लिए राइटर नट के अंदर एक एसेसरीज का उपयोग करना अनिवार्य है। इस एसेसरीज का नाम क्या है? सीलिंग रोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह प्राइमरी सेल कौन सा होता है जिसका सेल्फ लाइफ सबसे कम होता है? लिथियम सेल। दोस्तों लिथियम सेल का जीवन काल बहुत कम होती, उम्र बहुत कम होती है। अगला क्वेश्चन जैसे दिया गया है, इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस में जमा द्रव्यमान यम की गणना करने के लिए जो फार्मूला होता है सबको मालूम होगा, यम बराबर होता है जेड आई टी. ये मैं पढ़ा दिया हूँ सेल वाले टॉपिक पे। अगला क्वेश्चन जैसे दिया है, लेड एसिड बैटरी में सेपरेटर का उद्देश्य क्या है? जो हम लोग लेड एसिड बैटरी होती है दोस्तों, सेपरेटर इसलिए लगाते हैं ताकि आपस में प्लेटें शॉर्ट सर्किट ना हो, इसलिए हम लोग बीच में एक सेपरेटर लगा देते हैं ताकि हमारे बैटरी के प्लेट शॉर्ट सर्किट ना हो। राइट आंसर सी नंबर होगा, आंतरिक शॉर्ट सर्किट से बचाने के लिए। अगला क्वेश्चन जैसे 22 दिया गया है, पूरी तरह से डिस्चार्ज और लंबे समय से रखे गए बैटरी को चार्ज करने के लिए किस प्रकार पद्धति का इस्तेमाल होता है? सबको मालूम होगा, हमारी बैटरी बहुत दिनों से चार्ज नहीं हुई है, डिस्चार्ज पड़ी हुई है, अब उसे हमें चार्ज करने के लिए बूस्ट करना पड़ेगा, उसको बोलते हैं ट्रिकल चार्जिंग। अगला क्वेश्चन दिया है, क्या होता है जब चार्जिंग के दौरान चार्जर का बैटरी के ध्रुवता को विपरीत क्रम में जोड़ा जाता है?
यदि हम बैटरी को चार्ज कनेक्शन कर रहे हैं और गलत कनेक्शन जोड़ दिए हैं तो उस टाइम पे बैटरी से उच्च धारा प्रवाहित होगी, यानी हाई करंट फ्लो होगी। अगला क्वेश्चन दिया है कि सल्फेशन को रोकने के लिए टर्मिनल पोस्ट पर कौन सी सामग्री लगाई जाती है? Petroleum jelly. Right answer C number correct होगा। अगला क्वेश्चन है, अत्यधिक चार्ज या अत्यधिक डिस्चार्ज वाले लेड एसिड बैटरी में किस प्रकार का दोष होता है? सबको मालूम होना चाहिए, बकलिंग दोष होता है। Correct answer is B number. दोस्तों 25 क्वेश्चन हो गए हैं और इसके 26 भी करा देते हैं, एक और बचा है। लेड एसिड बैटरी में पूरी तरह से डिस्चार्ज स्थिति के बाद कितना न्यूनतम डिस्चार्ज वोल्टेज देना चाहिए? 1.8 वोल्ट। लेड एसिड सेल में पूरी तरह से डिस्चार्ज वोल्टेज 1.8 वोल्ट हो जाता है। ठीक, 26 क्वेश्चन कर लिए हैं, इसके आगे के क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएगा, आप लोग इसको बिल्कुल रट लो।